दोस्तों, बच्चे को जन्म देना हर माँ के लिए एक खास अनुभव होता है। ऐसे में हर माँ ये चाहती है कि उनकी डिलीवरी नॉर्मल ही हो, क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी के कई फ़ायदे होते हैं। वहीं अगर सिजेरियन डिलीवरी की बात की जाए तो इसमें गर्भवती महिलाओं को काफ़ी परेशानी भी होती है और इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। ऐसे में कुछ ऐसे खास उपाय आपको करने होते हैं जिनसे आपकी डिलीवरी नॉर्मल ही हो और डिलीवरी के दौरान आपको पेन भी कम हो और समय भी कम लगे। उसके लिए आपको क्या करना है ये आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। और अगर आपकी डिलीवरी डेट में 15, 20 या 25 दिन का समय बचा है तो अगर आप इन चीज़ों को अपनाएंगी, इन टिप्स को इस दौरान अपनाती हैं तो काफ़ी आसानी से आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो पाएगी। तो जानने के लिए वीडियो को ज़रूर देखिएगा एंड तक बिना स्किप किए। और अगर चैनल पर नए हैं तो मेरे इस channel pregnancy care and advice को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपसे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिस ना हो। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली बात दोस्तों, आजकल ये नज़र आ रही है कि ड्यू डेट निकल जाती है फिर भी गर्भवती महिलाओं की नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो पाती है, यानी कि कभी उन्हें पेन स्टार्ट नहीं हो पाते हैं, कभी-कभी उनके सर्विक्स का मुंह नहीं खुल पाता है। इसके पीछे बहुत से कारण होते हैं। हालांकि गर्भवती महिलाएं शुरुआत से ही इस चीज़ के ऊपर काफ़ी ध्यान देती हैं कि अपनी pregnancy के दौरान वो कोई भी ऐसी गलती ना करे जिससे कि उनकी डिलीवरी में कोई परेशानी हो, लेकिन फिर भी जाने अनजाने कुछ ना कुछ ऐसी गलतियाँ वो कर बैठती हैं जिसकी वजह से डिलीवरी के दौरान उन्हें परेशानियां झेलनी पड़ती हैं। तो सबसे पहली बात जो आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि आपको अपनी बॉडी को हाइड्रेटेड रखना है, यानी कि पानी का सेवन आपको इस दौरान ज़्यादा से ज़्यादा करना है। अगर पानी का सेवन आप नहीं करती हैं तो उसकी वजह से आपके गर्भ में पल रहे शिशु के विकास पर असर पड़ता है और अगर शिशु का विकास अच्छे से नहीं होगा, वो अच्छे से वेट गेन नहीं करेगा तो नॉर्मल डिलीवरी में प्रॉब्लम आएगी ही आएगी, क्योंकि अगर शिशु का वेट अच्छा होगा तभी जाकर शिशु नीचे की तरफ यानी कि सर्विक्स की तरफ प्रेशर लगाता है और वो अच्छे से बाहर आ पाता है। लेकिन उसका वेट नहीं अगर अच्छा होगा तो वो प्रेशर नहीं लगा पाएगा और नॉर्मल डिलीवरी में समस्याएं आएंगी। दूसरी और इम्पॉर्टेंट टिप्स, अगर डिलीवरी डेट में 15-20 दिन का ही समय बचा है तो स्ट्रेचिंग करना आपको शुरू कर देना है। स्ट्रेचिंग से भी नॉर्मल डिलीवरी में काफ़ी आसानी होती है और आपको समय भी कम लगता है, इसलिए कोशिश करें कि इस दौरान अब आप स्ट्रेचिंग करना शुरू कर दें। तीसरी और इम्पॉर्टेंट टिप दोस्तों, इस दौरान आपको व्यायाम करना शुरू कर देना है। व्यायाम यूँ तो pregnancy के दौरान शुरुआत से ही करना सही रहता है, लेकिन अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो अब आपको व्यायाम ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि व्यायाम से आपकी मांसपेशियां मजबूत होती हैं और नॉर्मल डिलीवरी में भी आपको काफ़ी आसानी होती है। इसलिए अपने डॉक्टर के परामर्श से आप कुछ खास व्यायाम भी कर सकती हैं। तीसरा है दोस्तों खजूर का सेवन। यूँ तो अगर आप पूरी pregnancy के दौरान खजूर का सेवन करती हैं तो ये आपके लिए काफ़ी लाभदायक होता है, लेकिन अगर अभी तक आपने खजूर का सेवन नहीं किया है तो अब आपको खजूर का सेवन ज़रूर करना चाहिए।
खजूर का सेवन आप दूध के साथ कर सकती हैं और ये इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि ये आपकी मांसपेशियों को सिकुड़ने नहीं देता है और normal delivery में काफ़ी मददगार भी साबित होता है। इसलिए कोशिश करें कि दूध के साथ आप चार से पाँच खजूर का सेवन इस दौरान ज़रूर करें। चौथा है दोस्तों मसाज। मसाज pregnancy के दौरान काफ़ी ज़रूरी होता है, ख़ास तौर पर बॉडी के लोअर पार्ट्स में, क्योंकि जब आपकी डिलीवरी होती है उस दौरान सबसे ज़्यादा प्रेशर बॉडी के लोअर पार्ट्स पर ही पड़ता है। इसलिए बॉडी के लोअर पार्ट्स की जो मांसपेशियां होती हैं, खासतौर पर पेल्विक एरिया की मांसपेशियां मजबूत होना ज़रूरी होता है। अगर ये मजबूत नहीं रहेंगी तो normal delivery में परेशानी आती है। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि बॉडी के लोअर पार्ट्स की मसाज करना अब आपको शुरू कर देना है। और अगर आप चाहें तो पेट की मसाज भी कर सकती हैं, लेकिन ये आपको किसी एक्सपर्ट की मदद से ही करना है। खुद से आप अपने पेट की मसाज ना करें। इसके अलावा दोस्तों कुछ अन्य बातों का भी आपको ध्यान रखना है, जैसे कि रेगुलर आपको वॉक पर जाना है और कम से कम सुबह और शाम आधा आधा घंटा आपको वॉक ज़रूर करना है। वॉक करने से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिसकी वजह से संकुचन यानी कि कॉन्ट्रैक्शंस आने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। लेकिन ध्यान ये रखना है कि वॉक करते वक्त आपको कंफर्टेबल कपड़े पहनने हैं। जो भी आप जूते या चप्पलों का इस्तेमाल कर रही हैं वो आपको कंफर्टेबल होने चाहिए। हील वाले या ऊंचे जूते चप्पलों का इस्तेमाल इस दौरान बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि उनके इस्तेमाल से आप गिर सकती हैं और गिरने की वजह से आपको परेशानी हो सकती है। तो इन कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है, इनसे आपकी normal delivery आसानी से हो पाएगी। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आप लोगों के लिए यूज़फुल होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।